ने अपना संकल्प पत्र जारी कर दिया है। अरुण साव जी, उनसे बातचीत कर लेते हैं। आप लोग संकल्प ले लिए हैं, संकल्प किस तरह से छत्तीसगढ़ में लेकर आगे जाएंगे?
संकल्प पत्र को आम लोगों तक लेकर जाएंगे। ये विकसित भारत के निर्माण का संकल्प पत्र है। ये सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास का संकल्प पत्र है। ये एक खुशहाल भारत, एक समृद्ध भारत के निर्माण का संकल्प पत्र है। ये संकल्प पत्र आम लोगों के जीवन में परिवर्तन लाने का, आम लोगों के जीवन को सुलभ बनाने का ये संकल्प पत्र है। तो निश्चित रूप से इस संकल्प के साथ देश की जनता मोदी जी के साथ जुड़ेगी और नरेंद्र मोदी जी को तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री के रूप में आशीर्वाद देगी।
तीन करोड़ लखपति दीदी बनाना है, जो आवास योजना है उसको आगे लेकर जा रहे हैं। कई ऐसी योजनाएं जिनका विस्तार किया गया है और कुछ योजना नई जोड़ी गई हैं, आम लोगों को काफ़ी राहत मिलेगी।
निश्चित रूप से मैंने कहा कि आम लोगों के जीवन में परिवर्तन आए, आम लोग खुशहाल बने, आम लोग समृद्ध बने, इसको लेकर ये संकल्प पत्र है जिसे, जिसकी शुरुआत नरेंद्र मोदी जी ने पिछले दस सालों में की है, उस काम को आगे बढ़ाने का काम।
कांग्रेस न्याय की बात कर रही है, न्याय गारंटी दे रही है, और आप लोग मोदी की गारंटी के साथ संकल्प पत्र दे रहे हैं। किसका विश्वास जो है वो जनता मानेगी और इस लोकसभा में क्या?
जिस कांग्रेस पार्टी ने सत्तर पचहत्तर साल देश और देश की जनता के साथ अन्याय किया, आज वो न्याय की बात कर रहे हैं, उनके मुंह से न्याय की बात शोभा नहीं देती है। देश की जनता ने बार-बार कांग्रेस पार्टी को परखा है, हमेशा गलत और झूठा पाया है, झूठे वादे करने वाली कांग्रेस पार्टी है। इसलिए कांग्रेस के वादों पर, गारंटी पर न देश की जन, देश और प्रदेश की जनता भरोसा करेगी नहीं।
बिल्कुल, देखिए कांग्रेस के वादे पर देश की जनता भरोसा करेगी नहीं और जो संकल्प पर जारी हुआ है उससे निश्चित तौर पर आम लोगों की काफ़ी राहत जो है वो मिलता हुआ नजर आएगा। कैमरा पर्सन किशोर के साथ रोहित मिश्रा, Vistaar News, रायपुर।